हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। और आपको जो मैं पढ़ाता हूं बच्चों बेहतर रूप से नोट्स के साथ और बेहतर रूप से आप नोट्स भी तैयार करते होंगे। और आज का जो हमारा टॉपिक है बच्चों, एवोगैड्रो का नियम है। क्या है? एवोगैड्रो का नियम, ठीक है। इसके पहले मैंने बायल का नियम समझाया था, उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे। बायल ने क्या बताया था बच्चों? बायल के आधार पर यहां पे थोड़ा सा मैं लिखता हूं बायल। बायल साहब कौन हो? बायल साहब ने स्थिर ताप पर बताया कि जो आयतन है दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये बायल साहब बता दिए कि किसी गैस में तापमान को स्थिर रखा जाए और यदि दाब में परिवर्तन किया जाए तो आयतन में परिवर्तन होता है, जो कि यदि दाब बढ़ाते तो आयतन में कमी और यदि दाब को कम करेंगे तो आयतन में वृद्धि। इसके बाद 200 साल बाद इनके चार्ल्स साहब आए, बोले रुको जरा, हम भी एक नियम दे देते हैं कि जो ये वास्तविक रूप से आयतन है वो ताप पर भी निर्भर करता है, ताप के सीधा समानुपाती होता है। ताप हम बढ़ाते हैं तो आयतन में वृद्धि होती है और ताप कम करते हैं तो आयतन में कमी होती है। ये चार्ल्स साहब बढ़िया आ गए। इसके बाद इनको देखते हुए गेलुसाक को भी चिड़न आ गई। अरे बोले भाई तुम लोग सब कुछ दिए दे रहे हो, कुछ तो बचा दो। गेलुसाक साहब आ रहे हैं, ठीक है, गेलुसाक है ये, ठीक है। गेलुसाक साहब बोले सर थोड़ा सा सही ढंग से लिखो, मैं यहां पे लिख देता हूं। गेलुसाक साहब आ गए। अब अब बोले गेलुसाक जी, बोले एक काम करते हैं, दो लोग आ गए, वो ताप और दाब से दे दिए, तो हम इस बार दाब और ताप के बीच हम संबंध स्थापित कर देंगे। भाई बायल ने बताया कि जो आयतन है वो दाब के व्युत्क्रम अनुपाती, चार्ल्स ने बताया आयतन है ताप के समानुपाती। तो गेलुसाक साहब बोले कि तुम लोग आयतन को है ना दाब और ताप से बता दिए, अब मैं दाब को ही ताप से बताता हूं और आयतन को कांस्टेंट रखता हूं, ठीक है। तो ये चीज भाई साहब बायल ने स्थिर ताप पर दाब और आयतन के बीच संबंध दे दिया। चार्ल्स साहब आए, बोले दाब को स्थिर कर दो, आयतन और ताप के बीच संबंध दे दिए। और गेलुसाक साहब आए, बोले कि एक काम करते हैं, अब हम आयतन को कांस्टेंट रखते हैं और बताते हैं कि यदि आयतन स्थिर हो तो किसी गैस का जो दाब है वो ताप के समानुपाती होता है। इसी क्रम में हमारे अगले जन आ गए भाई साहब, ये कौन है? एवोगैड्रो साहब। एवोगैड्रो साहब बोले कि हम कोई एक कांस्टेंट नहीं रखेंगे, इस बार हम दो चीजों को कांस्टेंट रखेंगे, ताप को भी और दाब को भी। यानी हमारे एवोगैड्रो साहब बड़े होशियार निकले, बोले आप लोग अभी एक एक कांस्टेंट करके संबंध तो दे दिए भाई, है ना, किसी ने ताप को कांस्टेंट रखा, किसी ने दाब को रखा स्थिर, किसी ने आयतन को रखा, हम ऐसा नहीं करेंगे। अब जब तुम तीनों समाप्त कर दिए तो हम इसके उल्टा ही काम करेंगे। उन्होंने कहा कि तापमान और दाब दोनों को स्थिर रखेंगे, ताप और दाब, ताप और दाब, बोले दोनों को हम स्थिर रखेंगे। क्या रखेंगे? स्थिर, कांस्टेंट।
स्थिर रखें। बोले ताप और दाब दोनों को स्थिर रखेंगे और हम यदि देखेंगे कि जो गैस का आयतन है, गैस के आयतन है बच्चों, ये अणुओं की संख्या पर निर्भर करती है कितने अणु हैं। यानी यदि हम बात करें कि कई सारे गैस हैं, यदि आयतन समान है, ठीक है, यदि आयतन समान है तो उनके अणुओं की संख्या समान होगी। ठीक, ये चीज बताया किसने? ये चीज हमारे एवोगैड्रो साहब ने आकर के बता दिया। एवोगैड्रो साहब का अलग ही रूल्स है। बोले भाई एक हमारे पास मान लो पात्र है, पात्र मान लो बंद है, कुछ इस प्रकार से ऐसा समझो, और ये दूसरा पात्र है, दूसरा भी पात्र यहाँ पे बंद है, ठीक है। अब दोनों में अलग-अलग गैस भरी है लेकिन आयतन समान है। क्या आयतन समान है? ठीक है, ये आयतन समान है, यहाँ पर आयतन भी है, यहाँ पर आयतन भी है, तब इनमें अणुओं की संख्या भी समान होगी। इनमें अणुओं की संख्या, अणुओं की संख्या मतलब कैपिटल एन, ठीक है। यदि we one है, ये we to बराबर है, तो एन वन और एन टू भी बराबर होगी। ये चीज बताया किसने? एवोगैड्रो ने। ठीक, तो एवोगैड्रो ने कहा कि यदि तापमान स्थिर है और दाब स्थिर है तब सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है, अर्थात गैस का जो आयतन भी है वो एन यानी अणुओं की संख्या अर्थात एवोगैड्रो संख्या जिसे कहा गया उसके समानुपाती होगी। किसके समानुपाती होगी? यानी जो गैस का आयतन है बच्चों वो अणुओं की संख्या पर निर्भर करती है। भिन्न भिन्न गैस है लेकिन उनके उनका आयतन समान है तो उनके अणुओं की संख्या समान होगी। ठीक है, ये चीज है। अब आगे निष्कर्ष निकला कि यदि तापमान और दाबमान दोनों का, ताप और ता-, दाब दोनों स्थिर रखा जाए तो जो मोल की संख्या है बच्चों वो अणुओं की संख्या पर निर्भर करेगी कितने अणु हैं। तो जब आयतन अणुओं की संख्या पर, अणुओं की संख्या मोल की संख्या पर, तो इससे अंतिम निष्कर्ष निकला जो आयतन है वो मोल की संख्या के समानुपाती होता है। जब समानुपाती हटाते हैं तो के एक नियतांक लग जाता है, यानी V बटा एन बराबर एक स्थिरांक कह सकते हैं, एक स्थिरांक। ठीक है, ये समझ में आ गया। यहां पर देखो जो हमारा आयतन है वो एवोगैड्रो संख्या पर निर्भर करेगा, अणुओं की संख्या पर निर्भर करेगा, और ये जो अणु की संख्या है वो मोल की संख्या पर आधारित होता है। ठीक है, एन समानुपाती स्मॉल एन, समीकरण एक दो, भाई भी समानुपाती है एन के, एन समानुपाती है स्मॉल एन के, तो भी भी समानुपाती होगा एन के। जैसे मान लीजिए बब्बा अपने बेटे पर आधारित है और बेटा भी अपने बेटे पर आधारित है, मतलब बब्बा नाती पर भी आधारित है। समझ रहे हैं ना, आपके घर में बब्बा होंगे, ठीक है, सिंपल है, आपके पिताजी होंगे और आप हैं, तो आप पिताजी पर आधारित है, पिताजी यदि अपने पिताजी पर, तो कहने का मतलब हम भी अपने बब्बा पर आधारित है कि नहीं, या उल्टा कर दो, इसमें कोई लेना देना नहीं कि आप उल्टा करो सीरीज कैसे भी। बब्बा जी भी आपके आप पर आधारित होंगे। आप जब बब्बा जी मान लीजिए बूढ़े हो गए हैं, चल फिर नहीं सकते, तो कौन सेवा करेगा, आप ही ना करोगे। तो इस तरीके से यदि भी समानुपाती एन, एन समानुपाती स्मॉल एन, दोनों को मिला दें तो भी समानुपाती एन हो जाएगा। समानुपाती हटाते हैं तो एक स्थिरांक। और वही बच्चों हर एक नियम की भांति, जैसे इसके पहले भी हमने चार्ल्स का नियम, बायल का नियम, एवोगैड्रो का, वो सॉरी गेलुसाक का नियम दिया था, उसी के नियम के आधार पर यदि हम भिन्न भिन्न मोलों की संख्या, जैसे हमने कहा भी वन आयतन पर मोलों की संख्या एन वन है, we to आयतन पर मोलों की संख्या एन टू है, दोनों स्थिरांक है, तो दोनों को तुलना कर देंगे तो ये फार्मूला निकल कर आ जाता है। सिंपल है। यदि आ गया बच्चों एवोगैड्रो का नियम, तो फिर आपको कितना लिखना है, जितना हम आपको समझा रहे हैं इतना लिखना है। छोटा सा लेक्चर लेकर आता हूं ताकि आप लोग यदि पेपर में आ जाए कि एवोगैड्रो का नियम क्या, क्या है भाई साहब, तो उतना आप लिख लो। ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही। छोटा सा वीडियो है, पसंद आए तो लाइक करके शेयर करें। आपको जो डाउट हो तो आप लोग जरूर बताएं कि क्या चाहिए। और यदि नोट्स चाहिए इसी का तो हंड्रेड रुपीज चार्ज है वन सब्जेक्ट का, हंड्रेड रुपीज, सौ रुपए। ऑल चैप्टर के नोट्स, हैंड रिटन नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। ओके, कोई दिक्कत तो नहीं है। जय हिंद बच्चों, वंदे मातरम। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास नोट्स के लिए। कंटेक्ट नंबर छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास फॉर नोट्स, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास।